हेलो दोस्तों, हम में से कई सारे स्टूडेंट अपनी बारहवीं पीसीबी ग्रुप से पास करते हैं और फ्यूचर में एक doctor बनने का सपना देखते हैं, लेकिन एमबीबीएस और बीडीएस के अलावा doctor बनने का सबसे आसान तरीका है BPT का कोर्स करके। BPT का जो फुल फॉर्म होता है वो bachelor of physiotherapy होता है। ये doctor हड्डियों का doctor कहा जाता है। अगर दोस्तों आपको हड्डियों का doctor बनना पसंद है तो दोस्तों आप BPT का कोर्स करके हड्डियों का doctor बन सकते हो। और दोस्तों अभी के समय में BPT एक पॉपुलर कोर्स बन गया है, वो इसलिए क्योंकि इसमें करियर की काफी अच्छी संभावना है। अभी के समय में physiotherapy की डिमांड बहुत ही ज्यादा बढ़ गई है क्योंकि hospitals, clinic, nursing home, drama sector, fitness centre etcetera की बहुत ही तेजी से डिमांड बढ़ रही है। तो दोस्तों इन सभी जगह पर BPT के कोर्स करने वाले स्टूडेंट्स को जॉब मिल जाता है। वैसे भी दोस्तों अभी के समय में हॉस्पिटल्स की कमी नहीं है। एक एक शहर में अनगिनत हॉस्पिटल्स हो चुके हैं जहां पर BPT के डिग्री धारक के लिए जॉब के अच्छे अवसर होते हैं। जिस तरीके से जनसंख्या तेजी से बढ़ रही है उसी तरीके से दोस्तों हॉस्पिटल्स की भी संख्या बहुत ही तेजी से बढ़ रही है। इसी वजह से इन हॉस्पिटल्स में BPT या फिर physiotherapy doctor की मांग भी बढ़ रही है। तो दोस्तों आज के इस स्पेशल वीडियो के अंदर मैं आप सभी को फुल डिटेल में बताने वाला हूँ कि हड्डियों का doctor कौन होता है, उसका काम क्या होता है, हड्डियों का doctor बनने के लिए क्या Eligibility criteria है, हड्डियों का doctor बनने के लिए कौन कौन सा कोर्स करना पड़ता है, उसकी कितने रुपीस की फीस आती है, कितना समय लगता है, हड्डियों का doctor बन जाने के बाद आप कौन कौन सी जगह पर जॉब हासिल कर सकते हो, वहां पर आपको कितने रुपीस की सैलरी मिलेगी। और दोस्तों एंड में मैं आपको ये भी बताऊंगा कि हड्डियों का doctor बन जाने के बाद आप कौन कौन से बिजनेस स्टार्ट करके लाखों रुपए की कमाई हर महीना कर सकते हो। तो चलो इस वीडियो की शुरुआत करते हैं और जान लेते हैं कि हड्डियों का doctor कैसे बने। तो दोस्तों सबसे पहले हम लोग ये जान लेते हैं कि bachelor of physiotherapy होता क्या है। तो दोस्तों bachelor of physiotherapy का शॉर्ट फॉर्म BPT होता है, जिसको शॉर्ट में physiotherapy course भी कहा जाता है। BPT का जो कोर्स होता है ये फोर इयर्स का कोर्स होता है, जिसमें चार साल के बाद आपको छह महीने की इंटर्नशिप करनी होती है। इस कोर्स को कुछ ऐसा डिजाइन किया गया है कि इस कोर्स के अंदर आपको सभी प्रकार की थ्योरी और प्रैक्टिकल दोनों तरह की नॉलेज दी जाती है। दोस्तों BPT का पूरा कोर्स कर लेने के बाद आपको हड्डियों से रिलेटेड सारी प्रकार की नॉलेज मिल जाती है। इस कोर्स को पूरा करने के बाद आप एक हड्डियों के स्पेशलिस्ट बन जाते हो। तो दोस्तों जो भी मरीज आपके पास आता है तो दोस्तों उस मरीज की जो भी समस्या होगी, जैसे कि हड्डियां कमजोर होना, हड्डी मुड़ जाना, शरीर में मूवमेंट की समस्या एटसेट्रा की जो भी समस्या पेशेंट को होगी तो दोस्तों उस पेशेंट को एक physiotherapist के doctor के पास भेजा जाता है जो BPT का कोर्स कंप्लीट करने वाला doctor होता है। और दोस्तों एक physiotherapist उस मरीज की कुछ इस तरीके से ट्रीटमेंट करता है कि उसकी हड्डियों से रिलेटेड सारी परेशानी मिट जाती है, जिसमें व्यायाम, मालिश, स्ट्रेचिंग इत्यादि के माध्यम से ही वो मरीज को पूरा ठीक कर देता है। तो दोस्तों आपको पता चल गया होगा कि हड्डियों का doctor का काम क्या होता है। तो दोस्तों अभी हम लोग जान लेते हैं कि BPT का कोर्स करने के लिए कौन कौन से स्टूडेंट एलिजिबल है। जैसे कि दोस्तों आपको पहले से ही पता चल गया होगा कि BPT एक मेडिकल कोर्स है जिसकी योग्यता के बारे में बात करें तो फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी ये तीन सब्जेक्ट आपके इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ के स्टडीज के अंदर होने चाहिए। पीसीएम वाला स्टूडेंट BPT का कोर्स नहीं कर सकता। जिसके स्टडी में बायोलॉजी सब्जेक्ट है वही स्टूडेंट फ्यूचर में BPT का कोर्स कर सकता है। और BPT का कोर्स करने के लिए आपको अपनी बारहवीं साइंस की स्ट्रीम से ही पास करनी है। कॉमर्स एंड आर्ट्स वाला स्टूडेंट BPT का कोर्स नहीं कर सकता। और दोस्तों BPT का कोर्स करने के लिए आपको नीट के एंट्रेंस एग्जाम देना कंपलसरी नहीं है, लेकिन अगर आपको गवर्नमेंट कॉलेजेस के अंदर एडमिशन चाहिए तो दोस्तों आपको नीट के एंट्रेंस एग्जाम देना कंपलसरी है, या फिर दोस्तों आप डायरेक्टली किसी भी प्राइवेट कॉलेज के अंदर एडमिशन ले सकते हो। BPT का कोर्स करने के लिए आपको अपनी बारहवीं मिनिमम 50% मार्क्स से पास आउट करनी है। जो भी स्टूडेंट एससी, एसटी और ओबीसी कैटेगरी से है उन सभी स्टूडेंट को 5% की छूट दी जाती है। तो दोस्तों ये है एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया BPT के कोर्स के लिए। तो दोस्तों अभी हम लोग जान लेते हैं कि हड्डियों का doctor बनने के लिए कौन कौन से कोर्सेज अवेलेबल है। तो दोस्तों एक हड्डियों का doctor बनने के लिए कई तरह के कोर्सेस मार्केट में अवेलेबल है, जिसमें से सबसे ज्यादा पॉपुलर कोर्स है BPT यानी bachelor of physiotherapy जो चार साल का होता है। सेकेंड कोर्स है बीएससी इन physiotherapy जो तीन साल का होता है। और दोस्तों थर्ड है बीओटी यानी बैचलर ऑफ ऑक्यूपेशनल थेरेपी जो तीन से लेके पांच साल का कोर्स होता है। और दोस्तों फोर्थ है post graduation diploma in physiotherapy. और दोस्तों इन सभी कोर्सेज को आप बारहवीं के बाद कर सकते हो और पोस्ट ग्रेजुएशन डिप्लोमा आप अपने ग्रेजुएशन के बाद कर सकते हो। इनमें से कोई भी एक कोर्स कंप्लीट कर लेने के बाद आप एक हड्डियों के doctor बन जाते हो। अगर दोस्तों इन कोर्सेज की फीस की बात करें तो दोस्तों इन कोर्सेज की फीस पर ईयर एक लाख रुपए से लेके दो लाख रुपए तक की होती है। तो दोस्तों अभी हम लोग जान लेते हैं कि BPT का कोर्स कंप्लीट कर लेने के बाद हम किन किन जगह पर जॉब हासिल कर सकते हैं और वहां पर हमें पर मंथ कितने रुपीस की सैलरी मिलेगी।
और दोस्तों, मैंने आपको पहले ही कहा था कि जिस तरीके से जनसंख्या तेजी से बढ़ रही है, उसी तरीके से हॉस्पिटल्स की भी संख्या तेजी से बढ़ रही है, जिसके वजह से हर एक हॉस्पिटल के अंदर BPT या फिर physiotherapist doctor की तो जरूरत पड़ ही जाती है, जिसके वजह से मार्केट में physiotherapist की काफी ज्यादा मांग है। इस कोर्स को पूरा करने के बाद अगर आप जॉब नहीं करना चाहते तो दोस्तों आपके पास एक दूसरा ऑप्शन भी होता है कि आप अपना खुद का क्लिनिक शुरू कर सकते हो। ज्यादातर BPT करने वाले स्टूडेंट दो से तीन ईयर तक जॉब करते हैं, उसके बाद अपना खुद का क्लिनिक शुरू करते हैं। क्यों? क्योंकि उनके पास थोड़ा सा एक्सपीरियंस आ जाता है, फिर वो अपने एक्सपीरियंस के अनुसार अपना क्लिनिक ओपन करते हैं और अच्छी खासी कमाई कर सकते हैं। BPT का कोर्स पूरा करने के बाद आपको प्राइवेट सेक्टर्स के अलावा गवर्नमेंट सेक्टर्स में भी जॉब के अच्छे अवसर होते हैं। सरकार भी समय समय पर physiotherapist की, की वैकेंसीज निकालती रहती है, जिसमें आप आवेदन करके जॉब हासिल कर सकते हो। BPT का कोर्स कर लेने के बाद आप एक physiotherapist, assistant physiotherapist, researcher, fitness trainer, therapy manager, acupuncture physiotherapist, sport physiotherapist, personal physiotherapist etcetera जैसे जॉब हासिल कर सकते हो। और दोस्तों ये सारे जॉब आप hospitals, nursing home, clinics, drama centre, injury centre, fitness centre, physiotherapy clinics और गवर्नमेंट सेक्टर्स के अंदर आप फैक्ट्रीज में काम कर सकते हो, डिफेंस एकेडमीज के अंदर काम कर सकते हो, रेलवे में जॉब हासिल कर सकते हो, गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स के अंदर काम कर सकते हो। इसी तरीके से community centres, sports clubs, army training camps के अंदर इत्यादि जगह पर जॉब हासिल कर सकते हो। तो दोस्तों एज अ फ्रेशर एक physiotherapist को पर मंथ बीस हजार रुपीस की सैलरी दी जाती है। एक साल का एक्सपीरियंस आने के बाद एक physiotherapist को तीस हजार रुपीस की सैलरी पर मंथ दी जाती है। जैसे उसके पास तीन साल के ऊपर का एक्सपीरियंस आ जाता है तो दोस्तों उसको per month forty five thousand rupees से लेके फिफ्टी थाउजेंड रुपीस की सैलरी दी जाती है। जैसे जैसे दोस्तों उसका एक्सपीरियंस बढ़ता है वैसे वैसे उसकी सैलरी भी बढ़ती है। अगर दोस्तों आपको जॉब नहीं करना तो दोस्तों आप अपना खुद का क्लिनिक भी ओपन कर सकते हो, जहां पर दोस्तों आप लाखों रुपए की कमाई हर महीना कर सकते हो। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आज का वीडियो आपके काम आ गया होगा। इस वीडियो को शेयर करके लोगों की मदद करो। आपका प्यार देने के लिए और ऐसी वीडियोस हर रोज देखने के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को।